अनेकों जैसे विश्वेश्वर संहिता, ब्रह्मांड पुराण, शिव महापुराण में, अनेकों पुराण में ऐसा वर्णित आता है कि सिर्फ महाशिवरात्रि पर्व ही नहीं, वर्ष भर में आने वाले जितने भी व्रत होते हैं उसमें रात्रि जागरण करने का ही विधान बतलाया जाता है. दिन भर आप भगवान चिंतन में रहना, रात्रि भगवत भजन करना, अगले दिन उसका पुनः पूजन करके पारण करना. तो महाशिवरात्रि के रात्रि अगर आप जागरण करते हुए पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय अथवा अनेकों भगवान शिव से संबंधित स्तोत्रादि पाठ, कई सारे जप, कई सारी आपकी पूजन विधियां है, वो रात्रि जागरण करके शिव के समक्ष बिताना है. भगवान शिव उस समय साधना में लीन रहते हैं. साधना में लीन होने के कारण उस समय विषयोग तत्व और ऐसे कई अवगुण जो है वो ब्रह्मांड में व्याप्त हो जाते हैं. भगवान तो साधना में लीन है, ये सभी गुण इधर उधर दुर्गुण जो है व्याप्त है, विश्व पूरा फैल गया है. उस दिन जागरण करके परमात्मा महादेव का स्मरण करते हुए, ध्यान करते हुए, पूजन करते हुए, रात्रि में उनके लिए विशेष जागरण इत्यादि करते हुए, उनका नामोच्चारण करते हुए पूजित करने से उस दिन जो विषयोग जो रात्रि में बनता है, ब्रह्मांड में अनेक दुर्गुण तत्व जो आ जाते हैं वो सब नष्ट हो जाते हैं. भगवान शिव जो साधना में लीन है उनको भक्तों द्वारा ही वो साधित होता है. जो भक्त अपन भगवान की पूजन करेगा, स्मरण करेगा, जागरण इत्यादि करेगा, भगवान को और बल मिल जाता है. वो जितने भी दुर्गुण तत्व हैं वो सब नष्ट हो जाते हैं. इसलिए रात्रि जागरण करने का महाशिवरात्रि व्रत में उस दिन, उस रात्रि बहुत बड़ा विशेष विधान शास्त्रों में बतलाया गया है और इसका पालन करने से सभी को हर एक प्रकार से सभी व्याधि दूर हो जाती है, सभी पीड़ा दूर हो जाते हैं. जिस उद्देश्य शिवरात्रि व्रत का वो उपवास कर रहे हैं, रात्रि जागरण कर रहे हैं, समस्त उद्देश्य की पूर्ति हो जाती है. लेकिन व्रत करने के बाद पारण भी निश्चित समय पर करना बहुत ही आवश्यक है. इसलिए 9 मार्च के दिन प्रातः काल में पुनः भगवान शिव इत्यादि शिव परिवार का पूजन करते हुए पारण को सुबह छः सैंतीस से लेकर के तीन बजकर उनतीस मिनट मध्याह्न तक ये पारण का समय बतलाया गया है 9 मार्च के दिन. तो इस दिन उपयुक्त समय पर जो समय है उसका पारण भी उपयुक्त समय पर करके भगवान का पूजन करके ब्राह्मण इत्यादि गरीबों में अन्नदान वस्त्रदान करते हुए तब आप भोजन ग्रहण करें. सात्विक भोजन होना चाहिए, ऐसे कोई पदार्थ ना हो जो भगवत प्रिय ना हो. तो भगवत प्रिय पदार्थों का ही सेवन करते हुए महाशिवरात्रि व्रत का पालन करें. हरिओम।